हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ आपका दोस्त अक्षद दादीज आज मैं आपको पढ़ाऊंगा कि आर्टिकल्स क्या होते हैं तो आएए देखते आर्टिकल्स क्या होते हैं आर्टिकल्स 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 वो शब्द होते हैं जो किसी भी शब्द के यहां पे आगे लगकर उसको पॉइंट आउट करते हैं एक्जाम्पल वन आइड पर्सन इसमें देखो यह यह वाला जो हमारा आर्टिकल्स है यह वन आइड पर्सन को पॉइंट आउट कर रहा है उनसे पहले लगके यह इसको पॉइंट आउट कर रहा है इसलिए यह चीज है हमारा आर्टिकल्स here this word is pointing out something therefore they are articles अब हम देखते हैं types of articles articles के तीन types होते है definite a है जो कि हमारा है indefinite article n है हमारा indefinite article और the है हमारा definite article अब हम देखते है uses of a we use a when it is countable in singular number and pronounced with a consonant sound in beginning यानि कि एग्जांपल के तौर पे a platform a platform हमारा countable है क्योंकि हम इसको गिन सकते हैं जैसे railway station हम गिनते हैं प्लेटफॉर्म नमबर 1 प्लेटफॉर्म नमबर 2 प्लेटफॉर्म नमबर 3 वैसे प्लेटफॉर्म को हम गिन सकते हैं इसलिए countable है in singular number अब यह singular है क्योंकि इसके आगे एस या फिर यह नहीं दे रखा इसलिए यह singular है और प्रणाउंस्ट विदा कॉंसोनेंट साउंड यानकि ए ई आई ओ यू के साउंड के अलावा जो भी साउंड्स होते हैं तो उनसे यह शुरू होने वालों से पहले हम ए लगा देते हैं जैसे प्लेटफॉर्म में पर की साउंड आ रही है और पर कोई वाउल साउंड निया है तो कॉंसोनेंट साउंड है इसलिए हमने इसके आगे लगा दिया यह वी यूज ए वे इट इस यू साउंड प्रणाउंस्ट इन बिगिनिंग एग्जांपल और यूनिवर्सिटी अब इस शब्द में मतलब जिन शब्दों में यू साउंड शुरू शु यू निवर्सिटी यू आ गया इसलिए यह इसके आगया हमने लगा दिया अब जैसे है यूरोप यूरोप में भी यू साउंड आता है इसलिए हम उसके लगा देंगे अ यूरोपियन मैन we use a when it is ver sound pronounced in beginning यानि कि जिन में you sound आता है और जिन में ver sound आता है example of one rupee note अब इसमें देखो one में ver sound आगया शुरू शुरू में इसलिए हम इसके आगे लगा दिये अब हम देखते है uses of an We use an when it is countable in singular number and pronounced with a vowel sound in beginning यानि कि an हम use करते हैं जब वो countable हो और singular number में हो और a में हमने पढ़ा था जो consonant sound से शुरू हो और an होता है जो vowel sound से शुरू है अब जैसे an arrow तो इसमें arrow में शुरू शुरू में a की sound आ रही है और एक vowel sound है इसलिए हमने इसके आगे लगा दिया an तो ये example एकदम correct है We use an when we pronounce silent as यानि कि जिन जिन शब्दों में silent as होता है शुरू में उसके आगे हम an लगाते हैं जैसे an honest man अब इसको हम honest नहीं बोलते हैं इसको हम honest बोलते हैं और vowel sound है O की sound आ रही है O vowel है इसलिए हम an honest man बोलेंगे अब हम देखते हैं uses of the We use the with a noun which is already mentioned यानि कि हम the तब यूज करते हैं जब noun पहले से ही आ जाए जैसे I got a laptop and a camera The laptop is nice but the camera doesn't click ये laptop and camera ये एक noun है लेकिन यहां पे हमने the camera और the laptop लगा दिया लेकिन इन में क्यों नहीं लगा है क्योंकि यहां पे जब हम यहां पे आये तो noun पहले से ही mention हो चुकी थी इसलिए हमने इन दोनों के आगे लगा दिया the We use the when a noun is particular हम तब यूज करते है the जब non particular होती है the books I usually read मतलब जैसे अब हम बोलेंगे books तो पूरी category हो गई books और books I usually read ये particular है ये निश्चित है We use the when there is superlative degree of adjective अगर आपको ये adjectives नहीं है पता कि ये क्या होते है तो description में adjective का link है आप वहां पे जाके हमारी adjective की video देख सकते है जैसे the highest star in the sky तो इसमें देखिए highest superlative degree का हो गया the highest star in the sky तो हमने इसके आगे लगा दिया the जो हमने इती देर से पढ़ा उसकी summary बता देते है articles are used to point out noun articles use होते हैं noun को point out करने के लिए there are three types of article तीन types होते है article के the is used for particular noun particular के लिए the use होता है and vowel sound के लिए use होता है और a हमारा consonant sound के लिए use होता है story of p.o.s story of parts of speech the head of the family's article he always points out noun his son यानि की जो इस parts of speech family का head है वो है article जो की सब के दादा जी है जो हमेशा point out करता है यानि की हमेशा टोकता रहता है noun को जो की उसका बेटा है the noun has a wife verb which is always there whenever he needs her यानि की यह जो noun है article का बेटा इसकी शादी हो चुक है और इसकी wife है verb which is always there whenever he needs her यानि की वो हमेशा उसके पास होती है जब भी उसको उसकी जर्रत होती है they have several children यानि की उनके 3-4 बच्चे भी है their lovely daughter adjective favors her father यानि की उनकी सबसे प्यारी बेटी adjective हमेशा उसके father के गुणगान करती रहती है यानि की noun की विशेशता बताती रहती है the youngest son adverb is mama's pet यानि की यह जो adjective है यह noun को point out करती है noun के बारे में बताती है और adverb जो है वो verb के बारे में बताती है यानि की adverb ममी की pet है but their eldest son यानि की उनका सबसे बड़ा बेटप जो है pronoun is very responsible he takes place his father's place when noun is not there अब देखें कभी-कभी होता है जब पाप आनी होते है तो सबसे बड़ा बेटा है बेटी उनकी जगे ले लेता है वैसे ही pronoun है यह grammar में भी noun की जगे लेता है और इस story में भी यह noun की जगे लेता है preposition is their mate she maintains good relationship यानि की preposition उनकी नौकरानी है जो उनके बीच में अच्छी relationship रखती है they have a friend conjunction उनका एक दोस्त है जिसका नाम है conjunction he joins the family यानि की वह family को जोड के रखता है कभी उनको अलग होने देता they have a cracky uncle यानि की उनके एक मजाकिया से अंकल है introduction he always excited यानि की वह बहुत उचलते रहते है बहुत excited होते हैं and come suddenly और अचानक से आ जाते हैं कहते हैं parts of speech thanks for watching guys please subscribe our channel and like our video